महत 6 दिनों में ही रीवा पुलिस ने लूट की घटना का खुलासा कर दिया जिसकी जानकारी आज प्रेसवारता के माध्यम से दी गई दस मार्च को एक महिला ने सिविल लाइन थाने में आकर सूचना दी कि वो आटो से रेल्वे स्टेशन जा रही थी तभी दो बाइक सवार आएं और उसके पास से 80,000 नगत एक टैबलेट और एटियम लूट कर ले गए मामले को गंभीता से लेते हुए पुलिस ने टीम गठित की और आरोपी दिव्यांशु नीरत उर्फ जोन्टी और ओम प्रकाश पतेल दोनों अपराधी महिरा थाना गोविन गड़ के रहने वाले हैं जिने पुलिस ने गिरफतार कर प्रेसवारता के माध्यम से पूरे माम दातों में शामिल थे इनके लिए पहली घटना के पश्चात से ही लगातार प्रयास कि जा रहे थे उसके पश्चात जब बाकी अन्य घटनाएं और प्रकाश में आई तो उन सबको सीरिस क्रम में जोलके देखा गया और इसमें लगातार हमारे जो थाना का स्टाफ है उसने विविन CCTV केमरेज और विविन मुख्विर जो उनके संपर्ग में थे उनको भी एक्टिवेट किया और अंत में साइबरसल की टीम का भी रोल लहा और फाइनली पूरे टीम ने अच्छा काम करते हुए दो आरोपियों को पकला है इनसे हमारी चार घटनाएं भी लूट की ट बाल अपचारी भी रहा है उसके पूरू में दोरान चार अपराद थे परतमान में भी चार अपरादों में वो शामिल रहा है और हम लोग अभी लगातार उनसे पुस्ताश कर रहे हैं कि उनके साथी कुछ और हो यानने कोई गटनाउम उनकी पस्चिती हो इसको लेके भी हमारे टीम में लगातार पुस्ताश कर रही है गोविंदगर्ण तानाचितर के रहने वाले हैं आरोपी और उनमें से एक आरोपी अभी कुछ दूनों पूर लोटके आया है भार नौकरी करता था ऐसा उसने पताया है जहां पर वो काम करता था हम लोग एक बार उस जिले मे आएगा इन्विस्टिगेशन में और जो भी फैक्स और चीजें सामने आएंगी आपको हम लोग कल भी शेयर करेंगी अने आपको बताया कि जब वो नवालिक थे तो चार इनके अपराद थे और उसके पशात अभी यह वर्तमान में जो अपराद आपको दिख रहे हैं एक स